नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे BOXERS FRACTURE के बारे में। यस, BOXERS FRACTURE जो यंग मेल्स में देखा गया है, ये यूजुअली होता है क्लेंच्ड फिस्ट से, या किसी को अगर किसी ने मारा है और पंच बराबर बैठा नहीं, या वॉल पे गुस्से में किसी ने पंच किया है, तो ये जो लास्ट मेटाकार्पल है इसके नेक या नीचे शाफ्ट में फ्रैक्चर हो जाता है। और जब पेशेंट आता है तो इस एरिया में काफ़ी स्वेलिंग होती है, थोड़ी ब्लीडिंग दिख सकती है, और ये नकल जो प्रोमिनेंट होता है ये प्रोमिनेंट नहीं होता क्योंकि ये हिस्सा आगे की तरफ चले जाता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो इसकी treatment डिस्कस करने के पहले थोड़ी एनाटॉमी सीखना ज़रूरी होता है। जो सेकेंड और थर्ड मेटाकार्पल है वो यहाँ नीचे कार्पल बोन्स में ज्वाइन होते हैं, और ये कार्पल कार्पोमेटाकार्पल जॉइंट जो सेकंड और थर्ड है इसमें ज़्यादा मूवमेंट नहीं होती। तो फोर्थ में करीब 10 से 15 डिग्री मूवमेंट होती है और फिफ्थ वाले में कम से कम 15 से 30 डिग्री तक मूवमेंट होती है। तो इसका इम्पोर्टेंस क्या है? इसका इम्पोर्टेंस ये है कि जब BOXERS FRACTURE होता है तो आपका जो नेक फ्रैगमेंट है वो नीचे की तरफ झुक जाता है। तो अगर फोर्थ या फिफ्थ मेटाकार्पल में ये फ्रैक्चर हुआ तो क्योंकि यहाँ मूवमेंट है, यहाँ थोड़ा एंगुलेशन हम एक्सेप्ट कर सकते हैं, सर्जरी करने की ज़रूरत नहीं होती। तो फोर्थ मेटाकार्पल में 30 डिग्री तक एक्सेप्टेबल है एंगुलेशन, और फिफ्थ मेटाकार्पल नेक फ्रैक्चर में 40 टू 45 डिग्रीज तक एक्सेप्टेबल है एंगुलेशन। क्योंकि यहाँ एंगुलेट होता है तो भी यहाँ मूवमेंट से कॉम्पेंसेट हो जाता है और लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं होता ग्रिप स्ट्रेंथ और काम करने में। लेकिन अगर आप इसे वो फिक्स नहीं करेंगे तो आपका नकल प्रोमिनेंट नहीं होगा। कई लोग बोलते हैं हमें एब्सोल्युटली नॉर्मल हैंड चाहिए because we are sports people या हमारे हाथ से बहुत काम होता है। तो फिर दो तरीके हैं इसको ठीक करने का। एक तो थोड़ा लोकल या जनरल एनेस्थीसिया देके हम फ्रैक्चर को रिड्यूस करते हैं और देखते हैं स्टेबल है कि नहीं। तो इसका रिडक्शन कैसे करते हैं? इसका रिडक्शन जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, पहले तो हम ये फिंगर को फ्लेक्स करते हैं और फिर इसको इस तरह दबाते हैं।
ये फिंगर से नीचे दबाते हैं और ये फिंगर से ऊपर दबाते हैं ताकि ये जो एंगुलेटेड फ्रैगमेंट है ये अपनी जगह पे बैठ जाए। उसके बाद आप गटर स्प्लिंट दे सकते हो या एक प्रॉपर प्लास्टर दे सकते हो। अगर रिडक्शन अनस्टेबल है और एंगुलेशन अनएक्सेप्टेबल है तो इसकी सर्जरी करनी पड़ती है। तो पहले तो प्लेट वगैरह लगाते थे जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, लेकिन उससे स्टिफनेस बहुत आती थी और लंबे स्कार आ जाते थे। आजकल फेवर्ड टेक्निक है, यहाँ छोटी सी इंसिशन करते हैं, तीन पतली वायर लेते हैं, उसको बेंड करते हैं और यहाँ से ऊपर उसको स्टैक करते हैं एक के ऊपर एक, और वो हेड फ्रैगमेंट तक जाता है और अपने आप ये बोन रिड्यूस हो जाती है। और ये वायर को आप बोन के नज़दीक कट कर सकते हो ताकि आगे चल के निकालने की ज़रूरत नहीं। इसमें सेवन टू एट डेज के बाद हम मूवमेंट वगैरह शुरू कर देते हैं और पेशेंट को बिल्कुल स्टिफनेस नहीं होती। आजकल यहाँ जैसे कि आप देख रहे हो बायो एब्जॉर्बेबल इम्प्लांट आए हैं, मीन्स ऐसे ही रिड्यूस करते हैं जैसे मैंने आपको बताया, फिर इस हिस्से से दो बायो एब्जॉर्बेबल पिन डाल देते हैं। ये निकालने की ज़रूरत नहीं, ये ओवर द टाइम बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो इससे भी मूवमेंट जल्दी शुरू होती है और स्टिफनेस वगैरह नहीं होता है। तो ये लेटेस्ट टेक्निक्स है BOXERS FRACTURE ट्रीट करने के लिए। तो आज का एपिसोड यहीं खत्म होता है। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन दबाइए और अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करिए। Thank you.